ही गाईज दिस इस दिक्षा जूही वेलकम तो माई चैनल इजी तू लर्ण गाईज आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे नैशनल बोटैनकल गार्डन लखनों के बारे में तो चली गाई स्टार्ट करते हैं नैशनल बोटैनकल गार्डन वोस बुल्ट बाई नवाब सादत अली खान इन एर एटीन हंडर्ड अफ्टर एट नवाब वाजिद अली साह हूँ वास्ट लास्ट नवाब आफ अवध्ध हूँ में इंप्रूफ द गार्डन और यूज इस समर पैलेस गाईज नैशनल बोट नवाब वाजिद अली साह जो कि आवध के आखरी राजा थे इन्होंने इसे बगीचे के रूप में बनवाया और इसका सुधार करवाया फिर इसको अपने समर पैलेस के रूप में इस्तमाल किया नवाब वाजिद अली नेमड इट एज सिकंदर बाग आफ्टर हीज लवल नैशनल बोटैनिक गार्डन यन बी जी बाइ प्रोफेसर कैलासनाथ कॉल ओन बिहाफ आफ अफ दा स्टेट गर्रमेंट ऑफ उतर प्रदेश गैज मोल रूप से उतर प्रदेश राज सरकार की ओर से प्रोफेसर कैलासनाथ कॉल द्वारा इसे राश्ट्रिय वनस्पति इंडस्ट्रियल रिसर्च एंड डॉक्टर त्रिलोकीनाथ खोसु जोइन इन 1964 एज असिस्टेंट डारेक्टर सौर्टली ओफ्टरवर्ड्स बिक्मिंग दा डारेक्टर गैज उन्नी सु तिरपन में इस उद्यान को CSIR ने अपने कबजे में ले लिया था फिर गैज डॉक इंस्ट्रियल रिसर्च एंसिट्यूट गैज डॉक्टर खोसु के अथक प्रियासों के कारण संसान 1978 में नैशनल बोटैनकल रिसर्च एंसिट्यूट के मीन्स गाइज राश्ट्रिये वनस्पति उद्यान संसान के रूप में सापित हो गया तो गैज अब बात करेंगे नै गार्डन इस स्प्रेड ओवर 25 एक्टेयर ओफ एरिया एंड इट कॉंसिस्ट ओफ वैरियस ट्रॉपिक एंड सब्रॉपिकल प्लांट स्पसीज यह उद्यान 25 एक्टेयर छेत्र में फैला हुआ है और इसमें बिभिन उस्ट कटबंधिये और उपोस्ट कटबंधिये के नाम से जाना जाता है वह गोमती रीवर के साउद बैंक पर इस सीथ है मिन्स गाइस पस्चमी किनारों पर इस सीथ है एस वी इंटर इन दे गार्डन फॉम असोग मार्ग वी सेल शी अ लार्ज ओचर्ड ऑन बोट साइट साइड सॉफ रोड ऑन गज़ अब लेफट साइ और निम्बू का बाग तथा दाईं और आम का बाग दिखाई देगा When we pass through the Palm Avenue, there is Banyan Point Moving toward right from this point, we pass through the Rose area with large and beautiful collection of roses and then reach the woodland at the north end of Banyan Point Aquatic Garden is situated Guys, जब हम Palm Emoni से गुजरते हैं तो हमें Banyan Point मिलता है और फिर जब हम इस बिंदू से दाईं और बढ़ते हैं तो हमें गुलाब के बड़े और सुन्दर संग्रह वाले Rosarium देखाई देते हैं और फिर वहां से गुजरते हुए हम उड्लैंड की तरफ बढ़ते हैं गाइस बन्यान पॉइंट के उत्री छोर पर जलिय उद्यान यानि की Aquatic Garden उपसीत हैं The shade-loving species is situated in the south western portion of the garden Guys, जो छाया प्रिये प्रजातियां हैं वो उद्यान के दक्षणी पस्चमी भाग में इसीछ हैं Three plant houses are also situated in this garden Palm house, fern house and orchid house On the west side of the fern house, vertical garden are situated Where plant vegetables and fruits are grown in baskets Guys, जो ये garden हैं इसमें तीन plant houses भी मौझूद हैं पहला palm house, दूसरा fern house, तीसरा orchid house Guys, जो fern house है उसके पस्चमी में vertical garden उपस्थित हैं जहां पर पॉधे और सबजीयों को टोक्रियों में उगाया जाता है This botanical garden comprising about 5000 genera representing 202 families And a rich genetic resources with the collection of trees, subs and herbs of medicinal, ornamental, economic, aromatic plants Guys, इस वनस्पतिक उद्ध्यान में 200 families का प्रत्निधित करने वाले लगभग 5000 genera सामिल हैं और यहां आसधी, सजावती, आर्थिक, सुगंधिक पॉधे के पेड, जाडियां और जडी बूटियों के संग्रह के साथ एक सम्रिद अनुआंसिक संसान मौजूद है The National Botanical Garden is famous for its flowers so organized during winter every year in which numerous type of flowers are present Botanical Garden opens from 6 a.m. to 5 p.m. National Botanical Garden जो है, वो हर साल सर्दियों के दोरान आयोजित होने वाले फूलों की पुरदर्सनी के लिए प्रशिद है जिसमें कई प्रकार के फूल लगाया जाते हैं और फूलों का पुरदर्सन किया जाता है Guys, main point यह है कि Botanical Garden आपका भी घूमने जाईए तो याद रखिए वो सुबा 6 से साम 5 बिजे तक ही वोपेन रहता है Guys, आज के वीडियो में बस इतना ही, अगर आपको या वीडियो अच्छी लगी तो प्लीस इसे सेयर करें साथ सी साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, थैंक यू